नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने चैनल magical education में। दोस्तों ये वीडियो है general awareness का, जो कि आपके ssc cgl और ssc mts जैसे एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही अगर आप BHU का एग्ज़ाम देते हैं, BA का या इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम दे रहे हैं, वहाँ पर भी आपको general awareness के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो दोस्तों general awareness के वीडियो बहुत सारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं। सो, ये है हमारा पार्ट नंबर 5, मतलब मैंने पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 और पार्ट 4 पहले ही अपलोड कर दिया है। उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो कि किसी न किसी एग्जाम्स में पूछे गए हैं सामान्य जागरूकता या general awareness में। तो आपने अगर उनको नहीं देखा है तो देख लीजिए और इस वीडियो को और सारे वीडियोस को कम्प्लीटली देखिएगा ताकि आपको सारे जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में पता चले। और इसी तरीके के <clears throat> और भी वीडियोस के लिए दोस्तों SUBSCRIBE कीजिए और हमसे जुड़ जाइए। जब आप SUBSCRIBE करेंगे तो एक नोटिफिकेशन बेल आएगी, उसको ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको जब भी कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आप पे तुरंत एक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और पढ़ते हैं। <clears throat> सबसे पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि आर्द्र वायु में ध्वनि का वेग शुष्क वायु की तुलना में अधिक होता है, क्यों? तो इसका सही आंसर है दोस्तों कि शुष्क वायु की तुलना में आर्द्र वायु का जो घनत्व होता है वो ज़्यादा होता है। शुष्क वायु मतलब दोस्तों ड्राई एयर, सूखी वायु, ठीक है। और जो आर्द्र वायु होती है उसको कहते हैं ह्यूमिड, मतलब जिसमें नमी हो। तो अगर नमी होगी तो उसमें वाटर के ड्रॉपलेट्स होंगे, वाटर की बूंदें होंगी, तो जिसकी वजह से उसकी घनत्व बढ़ जाएगा। तो जो आर्द्र वायु का घनत्व होता है वो शुष्क वायु से ज़्यादा होता है और घनत्व के ज़्यादा होने के कारण ध्वनि का वेग भी ज़्यादा होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि आंतरिक सुलभ क्या है, तब होते हैं जब किसी उद्योग में विस्तार होता है, ठीक है। <clears throat> चार ऑप्शन दिया हुआ है, चारों ऑप्शन में से डी ऑप्शन आपका सही है कि आंतरिक सुलभ तब होते हैं जब किसी उद्योग में विस्तार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों कि न्यूनतम पारगम्य शक्ति किरण कौन सी है। पारगम्य मतलब पार करने वाली, मतलब किसी भी मेटल सीट को, धातु की चादर को पार करने वाली सबसे न्यूनतम किरण कौन सी है, मतलब जो सबसे कम पार कर पाती है। तो दोस्तों अल्फा किरण। <coughs> सॉरी, देखिए दोस्तों यहाँ चार ऑप्शन दिए हुए हैं, गामा, अल्फा, एक्स और बीटा। चारों ऑप्शन में से जो अल्फा किरण है वो सबसे ज़्यादा भारी होती है। अल्फा का द्रव्यमान सबसे ज़्यादा होता है six point six seven into ten के पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम, ठीक है। बाकी सब रेज है और इनका द्रव्यमान भी कम होता है, इनमें जो पार्टिकल्स होते हैं। तो अल्फा का द्रव्यमान सबसे ज़्यादा होता है, तो ज़्यादा द्रव्यमान के कारण ये क्या कहता है, पेनिट्रेट नहीं कर पाती, भेद नहीं पाती, ठीक है ना, तो सबसे न्यूनतम होगी। नेक्स्ट है दोस्तों कि सूची का मिलान करना है, तो मैं आपको बता देता हूँ डायरेक्टली। एस्कॉर्बिक एसिड जो होता है वो विटामिन सी से रिलेटेड है। क्लोरोफिल जो है वो आपका प्रकाश संश्लेषण पिगमेंट से रिलेटेड है।
कैरो कैरोटिनॉइड जो है वो आपका कैरोटिनॉइड, ये आपका सामक से रिलेटेड है, और सुपर ऑक्साइड डिस्म्यूटेज जो है आपका वो एंजाइम से रिलेटेड है। मतलब आपका डी ऑप्शन फोर वन टू थ्री सही होगा, ठीक है। तो इसको आप याद कर लीजिए, इस टाइप के क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक्स किरणों का प्रयोग किस लिए किया जाता है? <clears throat> तो दोस्तों एक्स किरणों का जो प्रयोग होता है वो कई काम के लिए होता है। फिलहाल यहाँ पे जितने ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें जो डी ऑप्शन है कि ज़मीन के नीचे सोने का पता लगाने के लिए, तो इसका प्रयोग इसके लिए भी किया जाता है। जो एक्स किरणों की खोज थी वो दोस्तों रॉन्जन ने की थी। रॉन्जन एक साइंटिस्ट का नाम है, उन्होंने की थी। उन्होंने बताया कि जो इसकी आवृत्ति होती है मतलब फ्रीक्वेंसी, वो टेन टू दी पावर एटीन से टेन टू दी पावर सिक्सटीन तक होती है, ठीक है। और इसका बहुत सारा यूज़ किया जाता है, जैसे एक्सरे हम लोग कराते हैं अपने बोन्स का जानकारी लेने के लिए, हड्डियों का, तो वहाँ पे भी एक्स रेज एक्स किरणों का यूज़ किया जाता है। और औद्योगिक क्षेत्र में भी करते हैं, जैसे ज़मीन के नीचे से सोने का पता निकाल लगाना, ठीक है ना, तो उससे गोल्ड के बारे में पता चल जाता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट है दोस्तों कि खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? दोस्तों खेल के लिए अर्जुन पुरस्कार है, ठीक है। तो आपका डी ऑप्शन सही होगा, इसको याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है सकल राष्ट्रीय उत्पाद मूल्य ह्रास छूट, ये किसके बराबर होगा? तो ये होता है दोस्तों निवल राष्ट्रीय उत्पाद के लिए, ठीक है। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से मूल्य ह्रास अगर घटा दिया जाए तो निवल राष्ट्रीय उत्पाद प्राप्त होता है, ठीक। मतलब एन एन पी, ठीक है, एन एन पी मतलब निवल राष्ट्रीय उत्पाद, और ये कैसे मिलता है? जी एन पी माइनस आपका डिस्काउंट, ठीक है, जिसको आप डिप्रिसिएशन भी कहते हैं, ठीक है। तो इसी से आपको मिला एन एन पी। नेक्स्ट है मल्टीपल कम्यूटिंग टास्क के लिए मेमोरी में स्पेस के पुनर्विन्यास और आवंटन को क्या कहते हैं? बहुत ज़्यादा हिंदी लिखा हुआ है दोस्तों, इसको मल्टी प्रोग्रामिंग कहते हैं, ठीक है। इसमें मेमोरी के स्पेस के पुनर्विन्यास मतलब मेमोरी का स्पेस बनाने के लिए और आवंटन के लिए, मतलब उसके डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, ठीक है, उसको क्या कहेंगे? मल्टी प्रोग्रामिंग कहेंगे, ठीक। नेक्स्ट है दोस्तों कि परिहार वंश का महानतम राजा कौन था? तो परिहार वंश के महानतम राजा का जो नाम है वो क्या है आपका? भोज, मिहिर भोज, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, बाजार में संतुलन कीमत कीमत का निर्धारण किससे किया जाता है? तो सीमांत लागत और सीमांत राजस्व के बीच समानता लगा के, ठीक है। बाजार में जो संतुलन कीमत है उसका निर्धारण सीमांत लागत और सीमांत राजस्व के बीच के समानता के आधार पर किया जाता है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चंस आपको याद करने पड़ेंगे दोस्तों, इसका कोई ट्रिक नहीं है, ठीक है, आपको याद ही रखना होगा। और ये सारे क्वेश्चंस कहीं ना कहीं पूछे जरूर गए हैं, इसीलिए मैंने आपको दिया है, तो आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए और याद कर लीजिए।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भू क्षेत्र से नहीं निकलती? दोस्तों यहाँ पे जो ये जो क्वेश्चन है इसमें थोड़ा सा गड़बड़ी है क्योंकि इसमें दो आंसर जो है वो सही हैं, ठीक है। तो ऐसा आपको एग्जाम में मिलेगा नहीं, लेकिन यहाँ पर है तो मैंने बता दिया। ब्रह्मपुत्र और सतलज ये दोनों नदी है जो कि भू क्षेत्र से नहीं निकलती, ठीक है। नेक्स्ट है कि जलियांवाला बाग घटना कहाँ हुई थी? दोस्तों बहुत पॉपुलर घटना है, ये तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, जिसमें जनरल डायर ने निहत्थी मतलब निहत्थी भीड़ मतलब जिसके पास कोई हथियार नहीं थे उन पर गोली चलाने का आदेश दे दिया था और बहुत सारे लोग मारे गए थे। तो ये घटना पंजाब के अमृतसर में हुई थी। तो डी ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट है दोस्तों कि लोधी वंश के संस्थापक कौन थे? तो लोधी वंश का संस्थापक बहलोल लोधी था। इसने चौदह सौ इक्यावन मतलब 1451 ईस्वी में स्थापना की थी लोधी वंश की। और बहलोल लोधी का जो शासनकाल था वो था चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ उन्यासी, फोर्टीन सेवेंटी नाइन तक। उसके बाद सिकंदर लोधी आए जो कि पंद्रह सौ ग्यारह ईस्वी तक शासक बने रहे। इसके बाद इब्राहिम लोधी आए जो कि पंद्रह सौ सत्रह से पंद्रह सौ छब्बीस तक शासक रहे, ठीक है। और इसके बाद ये वंश समाप्त हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों कि दक्षिण पूर्वी व्यापारिक हवाएं बारिश के मौसम में भारतीय उपमहाद्वीप के किस कारण, किसके कारण आकर्षित होती हैं? तो कम वायुदाब के कारण, जो उत्तर पश्चिम भारत में कम वायुदाब है उसकी वजह से ये आकर्षित होती हैं। बारिश के मौसम में जो दक्षिण पूर्वी व्यापारिक हवाएं होती हैं वो भारत की ओर आकर्षित होती हैं। इसका मेन कारण है कि उत्तर पश्चिम भारत में जो कम वायुदाब है उनके वजह से, ठीक है। तो आपका जो सी ऑप्शन है वो सही है। नेक्स्ट है कि आगा खां कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? दोस्तों जो आगा खां कप है वो हॉकी से संबंधित है। फीफा कप, डुरंड कप ये हैं आपके फुटबॉल से रिलेटेड। दलीप कप, दिलीप ट्रॉफी, कप नहीं कहता है, Duleep trophy, Irani trophy, Ranji trophy ये क्रिकेट से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। और टेबल टेनिस से रिलेटेड अगर देखा जाए तो आपका है जयलक्ष्मी कप, इलेक्ट्रो स्वर्ण कप, ठीक है, ट्रावनकोर कप, ये सारे आपके टेबल टेनिस से हैं। तो जो आपका आगा खां है वो किससे हो गया? हॉकी से, ठीक है। नेक्स्ट है ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किससे किया जाता है? ये है आपका दोस्तों एक डी ऑप्शन प्रकार, ये है प्रकाश रासायनिक धुआं, ठीक है। ब्राउन एयर कहिए या भूरा बादल, इसका प्रयोग किसमें किया जाता है? प्रकाश रासायनिक धुआं के लिए किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि सौर ऊर्जा का अधिकतम स्तरीकरण किसके द्वारा किया जाता है? तो सौर ऊर्जा का अधिकतम स्तरीकरण हरे पौधों के द्वारा किया जाता है। ये पारिस्थितिकीय तंत्र में उत्पादक का कार्य करते हैं और जीवधारियों के लिए भोजन बनाते हैं। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या वृहद दृष्टिकोण को दर्शाता है? वृहद दृष्टिकोण मतलब बड़ा। तो भारत में जो मुद्रा स्फीति है वो एक वृहद दृष्टिकोण है, क्योंकि यह संपूर्ण भारत में महंगाई की गणना से संबंधित होता है, न कि किसी एक विशेष क्षेत्र में। ये पूरे भारत के लिए है, ठीक है। तो इसका ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है पशु प्रोटीन को प्रथम श्रेणी का प्रोटीन माना जाता है, क्यों?
देखिए दोस्तों, पशु प्रोटीन को प्रथम श्रेणी का प्रोटीन इसलिए माना जाता है क्योंकि इसमें ना जितना अनिवार्य, जितना आपको ज़रूरत है उतना एमिनो एसिड मिल जाता है, एमिनो अम्ल, ठीक है, इसीलिए इसको प्रथम श्रेणी का प्रोटीन माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों कि सर्वाधिक इस्तेमाल में आने वाला विरंजन अभिकर्मक क्या है? तो ये है आपका दोस्तों क्लोरीन, ठीक है। सबसे ज़्यादा विरंजक का प्रयोग जो होता है वो क्लोरीन के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आपके सामने कुछ क्वेश्चंस। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, ताकि आप हमसे जुड़ जाएंगे और ऐसे बहुत सारे जो क्वेश्चंस हैं वो आपको मिल जाएंगे, उन सबको नोट कर लिया कीजिए। कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, डिस्क्रिप्शन में मेरी मेल आईडी है, आप मुझे मेल भी कर सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर लीजिए, और ये सब क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो कि मैं आपको टाइम टू टाइम देता रहता हूँ और सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में कभी ना कभी पूछे गए हैं। सो फ्रेंड्स, अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, लाइक जरूर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कर सकते हैं आप अपने फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टा, जहां पर भी आप हैं, ताकि आपके जैसे और भी जो स्टूडेंट्स हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं वो भी हम लोग से जुड़ सकें। इसी तरीके से वीडियोस देखते रहिए दोस्तों। Thanks for watching, see you, have fun.